हेलो फ्रेंड्स असलाम लेकुम जीनत के व्लॉग में आपका वेलकम है आज मैं बिहार का खास रेसिपी लिटी चोखा दिखाने जारी हूँ लिटी बनाने के लिए सबसे पहले चने का सत्तू लेंगे उसमें बारिक कटीवी अनियन डालेंगे फिर धन्या पत्ती डालेंगे बारिक कटीवी लहसन बारिक कटेवे हरी मिच बारिक कटीवी अब जितना खाते हों तीखा उस हिसाब से कलोन जी कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने मुताबिक अजवाएन नमक अपने टेस्ट के हिसाब से लेमन का जूस अचार के मसाले अचार के मसाले डालने से टेस्ट बहुत अच्छा आता है खटा खटा फिर इसमें मस्टर्ड ओयल डालेंगे इसमें पानी नहीं डालेंगे मस्टर्ड ओयल ही जादा जाएगा इसमें फिर इसे सब पूरा मिक्स कर लेंगे यह हमारा मिक्सर तयार हो गया है अब आटा लेंगे आटे में नमक डालेंगे तेल डालेंगे आटा जितना होगा कम ज्यादा उसी हिसाब से आप तेल डाल सकते हैं मैंने चार टेबल इस्पून डाला है यह आटा हमारा रेडी हो गया तो आटा टाइट रखेंगे ताकि इसकी लोई बनाके भरने में इजी रहे अब इसकी लोई बनाएंगे मीडियम साइज की छोटी से थोड़ी बड़ी और इसे गोल गोल करके अंदर की तरफ और इसमें ये सत्तू का मिक्शर जो हमने तयार किया हुआ है इसे भर देंगे भर के इसे अच्छे से गोल करेंगे ताकि ये फटे ना फटके ना गिरे ऐसे गोल कर लेंगे इसी तरह सारे लीटी बना लेंगे गोल गोल लीटी को सेखने के लिए हमने अपने बैक्यार्ड में कोईले को जलाया ये कोईला हमारा रेडी हो गया है अब इस तरह से लीटी को हम सेख रहे हैं ये देखिए पलड दिया बहुत जल्दी हो जाता है फ्रेंड्स ये सेखने में टाइम नहीं लगता ये देखिए हमारे घर गेश्ट आये थे तो हमने थोड़ा ज्यादा बनाया है सारे बन के तयार हो गए हमारे अब हम चोखा बनाने की तयारी कर रहे हैं बैगन और टमाटर का चोखा बना रहे हैं ये टमाटर और आलू का भी चोखा बनता है यह हमारे बैगन गल गए अब टमाटर गल रहे हैं यह कोईले पर बहुत अच्छा टेस्ट आता है चोखे का यह हमारे टमाटर बैगन रेडी हो गए पक गए हैं बिलकुल अच्छी तरीके से अब इसे हम छिल लेंगे सारे बैगन और टमाटर को छिल लेंगे इस तरह से इसका छिलका निकल जाएगा इसली निकल जाता है फ्रेंड्स टमाटर सेकने के बाद बहुत अच्छे से गल गिया है देखिए इस तरह से बैगन के भी छिलके निकल जाएगे इस देखिए प्रेंड्स हमारे टमाटर भैगन इसे आटन से कैंट से पे लहसन डालेंगे, बारिक कटीवी प्याज, दनिया पत्ती डालेंगे, नमक अपने टेस्ट के मताबिक, और अब इसमें मस्टर्ड ओयल डालेंगे, अब इसे अच्छे से पूरा मिक्स कर लेंगे, और ये देखिए, मिक्स होकर रेडी हो गया, चोखा, बिहार में एक और मिर्चे की चटनी बहुत पसंद की जाती है, इसमें सिर्फ लहसन और मस्टर्ड ओयल नमक डाल कर बनाते हैं, कूच कर बनाते हैं, इसलिए इसे कुछला भी बोला जाता है, अब लीटी चोखा सब बन कर तयार हो गया है, अब इसे सर्व करेंगे, एक प्लेट में, इसके एलीटी के ऊपर घी लगाएंगे, इसके ऊपर घी लगाए जाता है, घी के साथ खाते हैं इसे, एक साइड में मैंने ये रखा है, कुछला, मिर्चे का, और ये है चोखा, ये सर्व करिए, और खाईए और खिलाईए, आप भी बनाएए फ्रेंड्स, और मैसेज करिए, मुझे कि कैसा बना, आपने कैसा बनाया, कैसा लगा इसका टेस्ट, बहुत ही अच्छा होता है, मेरे इस व्लोग को, प्लीज, लाइक, शेर, कमेंट और सब्सक्राइब करें, बाई, अल्ला आफेज,